दुनिया भर में ताज नगरी के नाम से प्रसिद्ध यूपी के Agra में दो मौत हुई है। सुनने में सामान्य खबर लग रहा है, लेकिन मौत के पीछे एक कहानी दर्दनाक है। एक पिता यानी कि एक बाप और उसके बेटे की भूख से मौत हुई है। बताया जा रहा है कि वो बीमार होने के चलते बिस्तर से नहीं उठ सके और उसके चलते घर में खाना नहीं बना, जिससे पहले बाप का बाप ने यानी कि पिता ने दम तोड़ा और बेटा अधमरे हालत में वहीं पड़ा रहा। जब पिता का शव सड़ने लगा और घर में बदबू आई तो पड़ोसियों ने पुलिस को सूचित किया। पुलिस वहां पहुंची तो स्तब्ध सब हैरान रह गए। उसने पिता के शव को कब्जे में लिया और बेटे की नब्ज यानी कि सांस चल रही थी तो उसे अस्पताल भिजवाया गया, लेकिन रास्ते में ही उसने दम तोड़ दिया। दोनों की पहचान होतू और उनके बेटे सोनू के रूप में हुई है। पुलिस ने बताया कि शव को देखने से लगता है कि होतू की मौत हुए काफी दिन बीत गए हैं। वहीं उनके पड़ोसियों ने बताया कि घर में काफी समय से खाना नहीं बन रहा था। बीमारी के चलते दोनों घर से बाहर भी नहीं निकले थे और SP city Rohan P Botre के ने बताया कि प्राथमिक जांच और पड़ोसियों से पूछताछ में दोनों की मौत बीमारी के चलते खाना न खा पाने और भूख से होना प्रतीत हो रहा है। इस संबंध में पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद मौत के सही वजह का पता चलेगा और पुलिस ने दोनों के शव को पोस्टमार्टम के लिए।